परिचय। सचिन विद्यालय से घर बहुत उत्तेजित होकर लौटता है। वह अपनी माँ को बताता है कि उसकी कक्षा के बच्चों का चिकित्सक ने परीक्षण किया। वह खुश है कि चिकित्सक ने उसे शारीरिक रूप से दुरुस्त और स्वस्थ घोषित किया। लेकिन एक चीज़ उसे परेशान कर रही है। चिकित्सक ने उसकी लंबाई सेंटीमीटर में मापी और उसका वज़न किलोग्राम में। वह मापन की दो इकाइयों, किलोग्राम और सेंटीमीटर के बीच अंतर जानना चाहता है। इस पाठ में हम मापन के विभिन्न मात्रकों के बारे में विस्तार से सीखेंगे। आओ सीखें। विभिन्न मीटर मापकों को बताना। मीटर को सेंटीमीटर में बदलना। मीटर और सेंटीमीटर को जोड़ना और घटाना। किलोग्राम को ग्राम में बदलना। किलोग्राम और ग्राम को जोड़ना और घटाना। लीटर को मिलीलीटर में बदलना। लीटर और मिलीलीटर को जोड़ना और घटाना। मीटर मापक। किसी वस्तु की लंबाई को मीटर और सेंटीमीटर में मापते हैं। मीटर को मी या एम से व्यक्त करते हैं और किलोमीटर को किमी या केएम से। किसी वस्तु का द्रव्यमान किलोग्राम और ग्राम में मापते हैं। किलोग्राम को किग्रा या केजी से व्यक्त करते हैं और ग्राम को ग्रा या जी से। आयतन को लीटर और मिलीलीटर में मापते हैं। लीटर को ली या एल से व्यक्त करते हैं और मिलीलीटर को मिली या एमएल से। मीटर का सेंटीमीटर में परिवर्तन। अब मीटर और सेंटीमीटर के संबंध को समझने का समय है। इसके बाद हम मीटर को सेंटीमीटर में बदलेंगे। एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर होता है। तीन मीटर बराबर होगा तीन गुणा सौ बराबर तीन सौ, यानी तीन सौ सेंटीमीटर। परिवर्तन के साथ जोड़। हम मीटर को सेंटीमीटर में परिवर्तित करना जान गए हैं। आइए अब मीटर को सेंटीमीटर में जोड़ना सीखें। आइए चार मीटर और 300 सेंटीमीटर को जोड़ें।
आइए पहले मीटर को सेंटीमीटर में परिवर्तित करें। चार मीटर बराबर चार गुणा सौ सेंटीमीटर बराबर चार सौ सेंटीमीटर। चार मीटर धन तीन सौ सेंटीमीटर बराबर चार सौ सेंटीमीटर। धन तीन सौ सेंटीमीटर बराबर सात सौ सेंटीमीटर। परिवर्तन के साथ घटाव। आइए अब घटाव पर चलें। आइए पाँच मीटर से 700 सेंटीमीटर घटाएँ। पाँच मीटर बराबर पाँच गुणा सौ सेंटीमीटर बराबर पाँच सौ सेंटीमीटर। सात सौ सेंटीमीटर ऋण पाँच मीटर बराबर सात सौ सेंटीमीटर ऋण पाँच सौ सेंटीमीटर बराबर दो सौ सेंटीमीटर। किलोग्राम का ग्राम में परिवर्तन। एक किलोग्राम बराबर एक हज़ार ग्राम होता है। इसलिए पाँच किलोग्राम चावल के थैले के वज़न को निम्न प्रकार से मापा जा सकता है। पाँच किलोग्राम बराबर पाँच गुणा एक हज़ार ग्राम, जो कि बराबर है पाँच हज़ार ग्राम के। परिवर्तन के साथ जोड़। आइए अब सात किलोग्राम को 700 ग्राम से जोड़ें। आइए पहले किलोग्राम को ग्राम में बदलें। एक किलोग्राम बराबर है एक हज़ार ग्राम के। सात किलोग्राम बराबर होगा सात गुणा एक हज़ार ग्राम के, जो कि बराबर है सात हज़ार ग्राम के। सात किलोग्राम धन सात सौ ग्राम बराबर सात हज़ार ग्राम धन सात सौ ग्राम बराबर सात हज़ार सात सौ ग्राम। परिवर्तन के साथ घटाव। आइए घटाव करें। आइए सात हज़ार ग्राम को नौ किलोग्राम से घटाएँ। नौ किलोग्राम बराबर नौ गुणा एक हज़ार ग्राम बराबर नौ हज़ार ग्राम। नौ किलोग्राम ऋण सात हज़ार ग्राम बराबर नौ हज़ार ग्राम। ऋण सात हज़ार ग्राम बराबर दो हज़ार ग्राम।
लीटर का मिलीलीटर में परिवर्तन। सोनम तीन लीटर पानी प्रतिदिन पीती है। तो बताइए, सोनम कितने मिलीलीटर पानी प्रतिदिन पीती है? एक लीटर बराबर एक हज़ार मिलीलीटर के। तीन लीटर बराबर तीन गुणा एक हज़ार मिलीलीटर बराबर तीन हज़ार मिलीलीटर। अतः सोनम प्रतिदिन तीन हज़ार मिलीलीटर पानी पीती है। परिवर्तन के साथ जोड़ और घटाव। सोहा की बोतल में दो लीटर पानी आता है। सोहा ने 500 मिलीलीटर पानी पी लिया और उसके दोस्त गोविंद ने 700 मिलीलीटर पानी पी लिया। आइए पता करें कि सोहा की बोतल में कितना पानी बचा है। बोतल में कुल पानी बराबर दो लीटर, बराबर दो गुणा एक हज़ार मिलीलीटर, बराबर दो हज़ार मिलीलीटर। कुल खर्च हुआ पानी बराबर 500 मिलीलीटर, धन 700 मिलीलीटर, बराबर 1200 मिलीलीटर। बोतल में बचा हुआ पानी बराबर 2000 मिलीलीटर, ऋण 1200 मिलीलीटर, बराबर 800 मिलीलीटर। हमने क्या चर्चा की? किसी वस्तु की लंबाई को मीटर और सेंटीमीटर में मापते हैं। एक मीटर बराबर 100 सेंटीमीटर। मीटर और सेंटीमीटर का जोड़ और घटाव मात्रकों के परिवर्तन के माध्यम से होता है। किसी वस्तु का द्रव्यमान किलोग्राम और ग्राम में मापते हैं। एक किलोग्राम बराबर एक हज़ार ग्राम। किलोग्राम और ग्राम का जोड़ और घटाव मात्रकों के परिवर्तन के माध्यम से होता है। आयतन को लीटर और मिलीलीटर में मापते हैं। एक लीटर बराबर एक हज़ार मिलीलीटर। लीटर और मिलीलीटर का जोड़ और घटाव मात्रकों के परिवर्तन के माध्यम से होता है।